हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? RAM JI KI PATHSHALA में आपका बहुत बहुत स्वागत है। उम्मीद करता हूं आप सब अच्छे होंगे और आपकी तैयारी बहुत ही बढ़िया ढंग से चल रही होगी। दोस्तों आज एक सितंबर है, कितना है? आज एक सितंबर है और आज वो तारीख है जब आपकी लाइफ में एक नया अध्याय शुरू होने वाला है। वो नया अध्याय किस चीज़ का है? वह नया अध्याय है आज आपके delhi police के फॉर्म आ जाएंगे। ठीक है, delhi police के आपके फॉर्म आज आ जाएंगे और जल्दी ही आपको यूपी पुलिस कांस्टेबल है ना, यूपी पुलिस कांस्टेबल, इसके भी फॉर्म आपको देखने के लिए मिलने वाले हैं। ऐसे में बहुत ज़्यादा ज़रूरत है आप ढंग से सही तरीके से तैयारी करें और उसमें current affairs का भी एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल होता है। तो उसी रोल को निभाने के लिए मैंने भी अब आप लोग आप लोगों के लिए मेहनत शुरू कर दिया है। डेली नौ दस मिनट में, है ना, आपको इसके लिए तीस मिनट या आपको इसके लिए एक घंटा लगाने की कोई ज़रूरत नहीं है। आप केवल दस मिनट की ये RAM JI KI PATHSHALA की वीडियो देख लो, कोई भी मंथली मैगजीन आप पढ़ लो, तो आपका काम हंड्रेड परसेंट हो जाएगा। अगर आपके हंड्रेड परसेंट क्वेश्चन आ रहे हैं तो आपके पिचानवे से छियानवे परसेंट क्वेश्चन इतने सही सही हो जाएंगे। तीन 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 चार परसेंट क्वेश्चन ऐसे रहते हैं एक जो मतलब पेपर में छूट ही जाते हैं, चाहे आप कितना ही पढ़ के जाओ, तो आपके मैक्सिमम क्वेश्चन यहीं से सॉल्व हो जाएंगे। तो बिना देरी किए हम लोग मतलब अब तैयारी शुरू करते हैं और आप अच्छे से तैयारी को कीजिए। पहला क्वेश्चन हम लोग देखते हैं, इरेज कर देता हूँ, ठीक है। पहला क्वेश्चन यहाँ पे है, आप इसमें देखिए। पहला क्वेश्चन है, भारत के नए युद्धपोत का नाम क्या है जिसे सितंबर दो हज़ार तेईस में मुंबई में लॉन्च किया गया है? देखो आज ना, आज एक सितंबर को, कब? आज एक सितंबर को ही एक नया युद्धपोत लॉन्च किया जा रहा है जिसका नाम है महेंद्रगिरी, ठीक है। ये आपको याद रखना है। इसके बारे में हम यहाँ पे देखते हैं। देखो यहाँ पे लिखा है कि भारत का रक्षा क्षेत्र एक ये महत्वपूर्ण हासिल करने के लिए तैयार है क्योंकि नवीनतम युद्धपोत महेंद्रगिरी, नाम याद रखना महेंद्रगिरी, एक सितंबर को मुंबई के मंझगांव डॉक शिप बिल्डर्स में लॉन्च किया जाएगा। ये इंपॉर्टेंट है। तो अब अपने को केवल याद रखना है कि नवीनतम युद्धपोत है महेंद्रगिरी, एक तारीख को लॉन्च हुआ है। कहाँ से लॉन्च हुआ है? आज ये लॉन्च हो जाएगा, मंझगांव डॉक शिप बिल्डर्स में से लॉन्च होगा, ठीक है। ये किस प्रोजेक्ट के अंतर्गत आता है? प्रोजेक्ट सेवनटीन ए के तहत सातवें और अंतिम स्टील्थ फ्रिगेट महेंद्रगिरी का प्रक्षेपण आत्मनिर्भर नौसैनिक बल के निर्माण में भारत के द्वारा की गई उल्लेखनीय प्रगति का प्रतीक है, ठीक है। प्रोजेक्ट सेवनटीन ए, प्रोजेक्ट सेवनटीन जो इसका नाम क्या था, शिवालिक वर्ग फ्रिगेट्स की एक महत्वपूर्ण निरंतरता के रूप में कार्य करता है जिसका उद्देश्य भारत की नौसैनिक क्षमताओं का महत्वपूर्ण रूप से बढ़ाना है। ये जो फ्रिगेट्स वगैरह ना, स्टील्थ फ्रिगेट वगैरह जो है, ये सब युद्ध के ही सब टर्म्स हैं।
है ना। और उसी के, उसी में मतलब क्या है कि एक के बाद एक युद्धपोत, मतलब हम उन्नत, एक से एक उन्नत युद्धपोत बना रहे हैं, उस श्रेणी को यहाँ पर ये प्रोजेक्ट 17 जिसका नाम शिवालिक था और जिसी, उसी का आगे एडवांस वर्जन 17A है जो शिवालिक के अंतर्गत ही काम करता है, जिसमें नए नए युद्धपोत हम अपनी नौसेना को मजबूत करने के लिए आपके लेके आते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा, सिंगापुर अंतर्राष्ट्रीय मध्यस्थता केंद्र है ना, SIMC के अंतर्राष्ट्रीय मध्यस्थ पैनल के सदस्य के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो भारत के पूर्व मुख्य न्यायाधीश एन वी रमना है ना, एन वी रमन्ना, इनको SIMC, आप इतना याद रख लीजिए, SIMC का फुल फॉर्म भी आप याद रखेंगे, सिंगापुर अंतर्राष्ट्रीय मध्यस्थता केंद्र, ठीक है। आ, आगे देख, इसमें देखते हैं, भारत के पूर्व मुख्य न्यायाधीश CJI N V Ramana को सिंगापुर अंतर्राष्ट्रीय मध्यस्थता केंद्र के अंतर्राष्ट्रीय मध्यस्थता पैनल के सदस्य के रूप में नियुक्त किया गया है। अब एक चीज इंपॉर्टेंट ये है, आपसे SIMC के अध्यक्ष का नाम पूछ सकता है, तो जॉर्ज लिम आपको याद रखना है। और SIMC क्या काम करता है इसको भी आप एक बार समझ लो। यहाँ पर SIMC की स्थापना अंतर्राष्ट्रीय वाणिज्यिक विवादों को सुलझाने के लिए एक पसंदीदा तरीके के रूप में मध्यस्थता, मध्यस्थता का मतलब होता है बिचौलिया, मीडिएटर, यानी कि अगर अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर वाणिज्यिक विवाद है ना, यानी कमर्शियल डिस्प्यूट्स कुछ होते हैं, रुपये पैसे के लेन देन को लेकर, आदान प्रदान को लेकर, इंपोर्ट एक्सपोर्ट को लेकर, इंटरनेशनल लेवल पर यदि कोई लड़ाई झगड़े विवाद जैसी स्थिति बनती है तो उसमें मीडिएटर का काम कौन करता है, SIMC करता है। तो SIMC के अध्यक्ष कौन है? अभी जॉर्ज लिम है। भारत के मुख्य न्यायाधीश को है ना, जो एन वी रमना है उनको एक सदस्य के रूप में इसमें नियुक्त किया गया है SIMC में। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपको ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन है मैं पाकिस्तान के डी अफेयर का कार्यभार। देखो डी अफेयर क्या होता है, डी अफेयर का मतलब एक ये एक पद की तरह से ही है आपका, है ना, ये आपके पद की तरह से है। किसी भी देश में जहाँ पर भारत के दूतावास होते हैं, है ना, एम्बेसीज जहाँ पर होती हैं, तो वहाँ पर भारत के राजनयिक रहते हैं। और ऐसी स्थिति में जब भारत के राजनयिक वहाँ पर उपस्थित नहीं है तो उनकी जगह जो कार्यभार व्यक्ति वहाँ पर संभालता है उस पद का नाम होता है डी अफेयर। तो पाकिस्तान में डी अफेयर का कार्य कार्यभार संभालने वाली भारत की पहली महिला कौन बन गई है? तो जो आईएफएस गीता श्रीवास्तव है, गीतिका श्रीवास्तव है, 2005 की ये आईएफएस ऑफिसर हैं। और पहली बार ऐसा हो रहा है कि किसी महिला को एक डी अफेयर की तरह से नियुक्त किया जा रहा है पाकिस्तान में, ठीक है। तो गीतिका श्रीवास्तव जी हैं और ये किनका स्थान लेंगी? ये सुरेश कुमार का स्थान लेंगी, है ना। ये आप पूरा पढ़ सकते हैं। देखो चार्ज डी अफेयर का बहुवचन चार्ज डी अफेयर है, ये है, ये मतलब पूरी पूरी बात है। यहाँ पे हमारे लिए इंपॉर्टेंट ये है, एक राजनयिक होता है जो राजदूत की अनुपस्थिति में दूतावास के मिशन के रूप में कार्य करता है। यानी कि जब आपका क्या है, राजदूत उपस्थित नहीं है वहां पर, तो राजनयिक वहां पर रहता है और वह राजदूत की भूमिका को निभाता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है प्रियान सेन, है ना, ये ये अभी क्या बनी है, मिस अर्थ इंडिया 2023 ये बनी है और इनका संबंध किस राज्य से है? तो ये राजस्थान के सीकर से हैं। कहाँ से? राजस्थान के सीकर से हैं और ये एक मेडिकल स्टूडेंट है, है ना, मेडिकल स्टूडेंट है, एमबीबीएस स्टूडेंट है और ये अभी क्या बनी है, मिस अर्थ इंडिया 2023 बनी है, प्रियान सेन, आपको याद रखना है। ठीक है, यहाँ पे आप इसकी डिटेल देख सकते हैं, इनका पीडीएफ आपका डेली टेलीग्राम और ऐप में जा रहा है। अगला क्वेश्चन है, भारतीय रिजर्व बैंक ने किस बैंक को आधिकारिक पेंशन संवितरण बैंक के रूप में अधिकृत किया है? आरबीआई ने बैंक को, है ना, कौन से बैंक को, इसमें बंधन बैंक है, है ना, बंधन बैंक, बंधन बैंक को क्या काम किया है आप यहाँ पे देख सकते हैं, आधिकारिक पेंशन संवितरण बैंक, है ना, आपके पेंशन बांटने वाला, संवितरण मतलब डिस्ट्रीब्यूट करने वाला, है ना, उसके रूप में अपॉइंट किया है, ऑफिशियली अधिकृत किया है। तो किस बैंक को किया है, बंधन बैंक को किया है, ये आपको याद रखना है। अब यहाँ पे इसका कुछ डिटेल देख लेते हैं। बंधन बंधन बैंक को देखो, मैं जल्दी जल्दी इसलिए पढ़ाता हूँ कि आपका समय कम से कम लगे, है ना। अगर ये दस मिनट का है ना, मैं पाँच मिनट में पूरा करने की कोशिश करूँगा इसको, ठीक है। इसी तरह हिंदी की वीडियो मैं लेके आने वाला हूँ और इसी तरह जीएस की वीडियो में लेके आने वाला हूँ। जीएस के जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट टॉपिक हैं उन सबको मैं क्रमवार श्रृंखला के रूप में चलाऊंगा, जिससे आप यूपी पुलिस और Delhi Police दोनों में सिलेक्शन ले पाओ, ये मेरा दावा है आपका, ठीक है। आप ज़्यादा से ज़्यादा सेल्फ स्टडी पे ध्यान दीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा बुक्स के साथ में बिताइए, वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। बंधन बैंक को हाल ही में भारतीय रिजर्व बैंक द्वारा अधिकृत पेंशन संवितरण बैंक के रूप में सेवा देने के लिए प्राधिकरण दिया गया है, प्राधिकृत किया गया है। यह प्राधिकरण वित्त मंत्रालय के एक भाग केंद्रीय पेंशन लेखा कार्यालय के सहयोग से चलता है, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन है, किस देश ने पहला महिला एशियाई हॉकी फाइव एस विश्व कप क्वालिफाई क्वालिफायर जीता है ना, किस देश ने जीता है, तो इसका डिटेल देखते हैं। अगस्त 2023 में भारत ने फाइनल में थाईलैंड को सात दो से हराया और उद्घाटन महिला एशिया हॉकी फाइव एस विश्व कप क्वालिफायर जीत लिया है, ठीक है। ये आपको ध्यान रखना है यहाँ पर कि किस देश ने पहला महिला एशियाई हॉकी फाइव एस विश्व कप क्वालिफायर जीता है, तो ये भारत ने जीता है। और किसको हराया है ये आपको ध्यान रखना है, थाईलैंड को इसने हराया सात दो से। अगला प्रश्न है, वित्त वर्ष 2023-24 की पहली तिमाही के दौरान एफडीआई को आकर्षित करने में कौन सा राज्य अग्रणी है? पहली तिमाही का मतलब क्या है कि 2023-24 जैसे लगता है ना, ये दूसरा मतलब अप्रैल मई जून, ये तीन महीने हैं, पहली तिमाही है। तो इन तिमाही में सबसे ज़्यादा एफडीआई के लिए फॉरेस्ट जो आपके फॉरेन डिपॉजिट होते हैं, है ना, जो विदेशी निवेश होता है, उसको आकर्षित करने वाला आ, कौन सा राज्य है? तो वित्त वर्ष 2023-24 की पहली तिमाही में महाराष्ट्र प्रत्यक्ष विदेशी निवेश, है ना, आकर्षित करने वाला अग्रणी राज्य बनकर उभरा है, ठीक है। अगला प्रश्न है हमारा, कौन सा देश 14-15 अक्टूबर को उद्घाटन ग्लोबल एआई शिखर सम्मेलन 2023 की मेजबानी करेगा? यानी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से संबंधित यह एक शिखर सम्मेलन है और इसका उद्घाटन जो है वो चौदह पंद्रह अक्टूबर को होगा। इसकी मेजबानी कौन करेगा? तो इसकी मेजबानी हमारा भारत देश करेगा। इसके बारे में आप यहाँ पर डिटेल देख सकते हैं। और लास्ट क्वेश्चन है, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एक चावल है जिसका नाम है चौकुआ चावल, है ना, जिसको अभी अभी जीआई टैग दिया गया है। क्या दिया गया है? जीआई टैग दिया गया है, जिसे हाल ही में भौगोलिक संकेतिक टैग प्राप्त हुआ है। के बारे में कहा जाता है कि इसकी उत्पत्ति किस राजवंश से है, तो इसकी उत्पत्ति का जो संबंध है वो अहोम राजवंश से है और अहोम राजवंश का जो संबंध है वो आपके असम से है। इसके बारे में कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें हम यहाँ पे देख लेते हैं। चौकुआ चावल को प्यार से जादुई चावल भी कहा जाता है, ये इंपॉर्टेंट है, ये आपको याद रखना है। ये जादुई चावल किसको कहा जाता है, ये पेपर में पूछ सकता है, है ना। जादुई चावल किसको कहते हैं, तो चौकुआ चावल को प्यार से जादुई चावल भी कहते हैं। इसे हाल ही में जीआई टैग मिला है। जीआई टैग इसकी असाधारण विशेषताओं और विरासत की पहचान है। विरासत का मतलब अहोम राजवंश से, और इसकी विशेषताओं के बारे में अभी हम लोग यहाँ देखेंगे। चावल की है उल्लेखनीय किस्म असम की पाक विरासत के साथ गहराई से जुड़ी है। पाक का मतलब पाकिस्तान नहीं है, पाक का मतलब यहाँ पे क्या है आपका, अच्छे से है। और इसका शक्तिशाली अहोम राजवंश के साथ एक समृद्ध ऐतिहासिक संबंध है। चौकुआ चावल की खेती ब्रह्मपुत्र नदी के क्षेत्र के लिए अद्वितीय है। देखो, अगर वो स्टैटिक क्वेश्चन पूछना चाहेगा तो चौक जीआई टैग के बारे में पूछ लेगा, जादुई जादुई चावल के बारे में पूछ लेगा। कुछ हिस्ट्री में ले जाके जाना चाहेगा तो अहोम राजवंश से पूछ लेगा। कुछ भूगोल की तरफ से इसको क्वेश्चन लेके जाना चाहेगा तो पूछ लेगा कि चौकुआ चावल की खेती कहाँ पे की जाती है, तो कौन कौन से जिलों में की जाती है, तो सीधे आपको बोलना पड़ेगा कि ब्रह्मपुत्र नदी के क्षेत्र में होता है, जिसमें असम के आपके तिनसुकिया, धेमाजी और डिब्रूगढ़ इन क्षेत्रों में ये प्रमुखता से होता है। और पूछ सकता है कि साली चावल बेस है ना, साली चावल बेस, चौकुआ चावल एक अर्ध चिपचिपी शीतकालीन चावल किस्म है। कैसी? अर्ध चिपचिपी, ये आपको थोड़ा सा ध्यान रखना है। शीतकालीन चावल किस्म है जिसे विशेष रूप से साली चावल के रूप में वर्गीकृत किया गया है। एक चावल का प्रकार है साली, है ना, साली चावल है। और इसी साली चावल की एक और प्रजाति है जिसका नाम है बोरा और एक है चौकुआ। तो ये साली चावल के अंतर्गत आने वाली आपकी क्या है, आपकी चावल की किस्में है। तो बहुत जल्दी समय में हमने आज का Current Affairs पूरा कर लिया। चैनल को आप लोग सब्सक्राइब कर लीजिए, आप टेलीग्राम से जुड़ जाइए। अब रणनीति वगैरह सब कुछ इतने जानदार तरीके से मैं आपको बताने शुरू करूंगा, हर एक छोटी चीज़ बस आप देखते जाइए, तैयारी करते जाइए, निश्चित आपको लाभ होगा, बढ़ते जाइए। इसी अच्छी बात के साथ आप देख रहे थे राम जी की पाठशाला। मैं हूं राम भारद्वाज। जय हिंद, जय भारत।